Hello. Okay, so today आज अपन जो टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं फ्रेंड्स uh, uh, वो हमारा है topic system of particles and rotational motion. Okay, तो तो आज अपन ये वाला टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं system of particles and rotational motion. Class 11 का ये टॉपिक है और बहुत ही इंपॉर्टेंट ये चैप्टर है हमारा system of particles and rotational motion. तो इसमें सबसे पहले हम बता देते हैं, इंट्रोडक्शन करवा देते हैं कि क्या क्या मेन टॉपिक्स हमें कवर करने हैं इस पूरे चैप्टर में। तो सबसे पहले हमें जो कवर करना है वो कवर करना है centreofmass. फिर हम देखेंगे centreofmass के बाद जो हम लोग समझने वाले हैं वो समझने वाले हैं inertia. फिर थर्ड हम लोग जो देखने वाले हैं इसमें चैप्टर में वो देखने वाले हैं torque. उसके बाद हम लोग देखने वाले हैं angular momentum, और लास्टली अपन कंक्लूड करेंगे चैप्टर को काइनेटिक एनर्जी से। तो ये सारे टॉपिक हैं जो अपन इस चैप्टर में कवर करेंगे। So let's start with the first topic, centreofmass. Okay, तो अपन नेक्स्ट टॉपिक्स, नेक्स्ट, uh, अपन टॉपिक स्टार्ट करते हैं centreofmass. Centreofmass अब ये होता क्या है, centreofmass क्या होता है, इसको अपन समझते हैं centreofmass को कि what is centreofmass. तो it is a mathematical term, it is a mathematical term, ये एक मैथमेटिकल टर्म है, ठीक है। तो कैसा मैथमेटिकल टर्म है, आ, तो इसको डिफाइन किया गया है कि summation of M I R I equal to zero होता है। M I into R I को, इस टर्म को हम लोग बोलते हैं, इस टर्म को बोला जाता है moment of mass. क्या बोला जाता है, moment of mass, मतलब sum of sum of moment of mass about this point, about this point, which point, centre of mass, about this point मतलब centre of mass, about this point is zero, is zero, ठीक है। तो जो मोमेंट ऑफ मास होता है ये, ये खास पॉइंट है, इस पॉइंट का अबाउट अगर हम, अ, मास का मोमेंट लेंगे तो उसका जो सम आने वाला है वो क्या आने वाला है, जीरो आने वाला है। चलिए इसको अपन देखते हैं, एक एग्जाम्पल से अपन देखते हैं, समझते हैं कैसे क्या हो रहा है। तो मान लेते हैं एक मास है एम, एम वन मास है, ठीक है, और एक मास है एम टू मास है, और ये हमारा centreofmass है। एम वन की दूरी जो centreofmass है आर वन है, और एम टू की दूरी है आर टू है। एम टू की दूरी क्या है, आर टू है। तो centreofmass by definition, by definition हम इसको क्या लिख सकते हैं, M one R one plus M two R two equal to zero by definition, ठीक है। इसका मूवमेंट क्या होगा, इसका मास और इसकी दूरी centreofmass से, ठीक है, और इसका मूवमेंट क्या होगा, इसका मास और इसकी दूरी centreofmass से, तो इनका जो समेशन आएगा वो क्या आएगा, जीरो आएगा। centreofmass वो एक खास पॉइंट है जिसके अबाउट जो, अ, सम ऑफ मोमेंट होता है वो क्या होता है, हमेशा जीरो होता है, ठीक है। I hope ये आपको समझ में आ गया होगा। अब अपन नेक्स्ट, अ, चलते हैं, जो हमारा नेक्स्ट इसमें सब टॉपिक है वो है position of centre of mass. हमें समझना है position of centre of mass. Centre of mass की पोजीशन हम कैसे, आ, निकालते हैं। तो हम एक क्या ले लेते हैं, हम, हम जो ले लेते हैं एक कोऑर्डिनेट axis ले लेते हैं। आप सब लोग जानते होंगे इसको क्या बोलते हैं, एक्स axis, और इसको क्या बोलते हैं, वाई axis बोलते हैं। तो हमने एक कोऑर्डिनेट axis ले लिया है और हमने दो मास ले लिए हैं, एम वन मास ले लिया है, एम टू मास ले लिया है। एम वन मास की जो पोजीशन वेक्टर है वो आर वन है और एम टू मास का जो पोजीशन वेक्टर है वो are to है, ठीक है। और एक क्या होगा, centreofmass होगा, ठीक है। अगर एक से ज़्यादा मास है तो centreofmass अपने आप डिफाइन हो जाएगा। और मान लेते हैं इसकी जो पोजीशन है वो आर है और हमें यही तो आर निकालना है। टॉपिक हमारा क्या है, टॉपिक हमारा है position of centre of mass, कि centreofmass की पोजीशन क्या होती है। तो चलिए इसका डेफिनेशन लगाते हैं। तो हमने क्या सीखा था, बाय डेफिनेशन, बाय डेफिनेशन हमने क्या सीखा था बताइए, याद करिए। आप पिछली स्लाइड देखिए, आप देखिए पिछली स्लाइड में याद करिए क्या डेफिनेशन है, M one R one plus M two R two equal to zero, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे, अब हम इसी को लगाते हैं, क्या लगाएँगे, M one R one plus M two R two equal to zero. Definition ही यही है, ठीक है। अब थोड़ा सा हम वेक्टर देखेंगे। वेक्टर में क्या होता है, ये एक वेक्टर है, इसको इस, इस पॉइंट को बोलते हैं टेल, इस पॉइंट को बोलते हैं हेड। तो होता क्या है कि आ, ये मान लेते हैं दूरी हम पहले डी वन और ये मान लेते हैं हम डी टू दूरी मान लेते हैं। तो आप देखिए अगर हम आर वेक्टर को, ठीक है, अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे आर वन नहीं आएगा और यहाँ are to नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? तो आप याद करिए कि हम जो लेते हैं आर वन are to कहाँ से लेते हैं, मास की दूरी centreofmass से, ठीक है। मास की दूरी किससे लेते हैं, centreofmass से। तो यहाँ देखिए मास की दूरी centreofmass से क्या है, डी वन, तो बेटा यहाँ पे हमारा आएगा डी वन, और यहाँ मास की दूरी centreofmass से क्या है, डी टू, तो हम यहाँ क्या लेंगे, डी टू लेंगे, ठीक है। अब देखिए डायग्राम में आर वेक्टर को हम डी वन से ऐड करेंगे तो हमें आर वन मिल जाएगा। देखिए टेल हेड टेल हेड हमें क्या देता है, tail tail head head, triangle law लगा रहे हैं हम, हम ट्रायंगल लॉ लगा रहे हैं, वेक्टर आपने पढ़ा होगा। तो ये क्या हो जाएगा, R vector plus D one vector equal to हमारा हो जाएगा आर वन वेक्टर, ठीक है। तो हम डी वन को कैसे लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं आर वन माइनस आर, उसी तरह हम डी टू क्या लिख सकते हैं, आर टू माइनस आर। अब यही वैल्यू हम रख देते हैं इक्वेशन फर्स्ट पे अपने रख देते हैं यही वैल्यू, तो क्या आ जाएगा हमारा M R one minus R, M one यहाँ पे और यहाँ एम टू है, तो एम वन और ये हो जाएगा एम टू और ये आ जाएगा R two minus R equal to क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब हम इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं तो क्या आ जाएगा, M one R one minus M one R plus M two R two minus M two R. अब आर आर के टर्म को हम इक्वल टू की यहाँ ले जाते हैं तो क्या आ जाएगा, M one R one plus M two R two equal to आ जाएगा M two plus M one common और क्या आ जाएगा आर। अब हमें क्या निकालना था, पोजीशन ऑफ centreofmass, जो कि हमारा क्या आर, तो आर कैसे निकालेंगे, एम टू और एम वन को क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा जो रिजल्ट आ जाएगा, हम अगर रिजल्ट देखें तो हम अपना रिजल्ट लिख सकते हैं यहाँ पे। तो जो हमारा रिजल्ट आ जाएगा यहाँ पे वो आ जाएगा, हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा जो आर आ जाएगा, हमारा जो आर आ जाएगा वो क्या आएगा बच्चों बताइए, M one R one plus M two R two upon M one plus M two. तो ये हमारा डिजायर्ड रिजल्ट है, इसको बोलते हैं position of centreofmass. ठीक है, इसको हम बोलते हैं पोजीशन ऑफ centreofmass. तो आई होप ये समझ में आ गया होगा आपको कि centreofmass की पोजीशन हम कैसे डिटरमाइन करते हैं। चलिए एग्जांपल्स हम इसको हम देखते हैं कि, अ, centreofmass की क्या पोजीशन होगी। जैसे कि हमने, अ, कुछ particle लिए वन के जी, टू के जी, थ्री के जी और फोर के जी एक स्क्वायर में, और स्क्वायर जो है टू मीटर लेंथ का है। ठीक है, ये हम एक क्वेश्चन ले रहे हैं और हमें निकालना है फाइंड centreofmass, हमें centreofmass निकालना है। ठीक है, तो हाँ हम इसको क्या मान लेते हैं वाई axis, और इसको क्या मान लेते हैं एक्स axis. ये एक्स axis हो गया और ये हो गया वाई axis. तो centreofmass की पोजीशन का फॉर्मूला क्या होता है, अभी अपन ने देखा है, आर क्या होता है M one R one plus M two R two upon M one plus M two. ये दो particle के लिए है, लेकिन यहाँ कितने हैं बच्चा, चार particle हैं, तो क्या यही एक्सटेंड हो जाएगा, ये हो जाएगा M three R three plus M four R four upon M one plus M two M three plus M four. अब बस हमें सबके पोजीशन बताने हैं। देखिए इस particle की पोजीशन क्या होगी, ये तो ओरिजिन में ही है, हमने इसको ओरिजिन माना है, तो इसकी पोजीशन क्या आएगी जीरो कॉमा जीरो, तो ये हो जाएगा zero I plus zero J हो जाएगा। अब इसकी ये देखिए एक्स axis में और कितनी दूरी में, टू में, तो ये आ जाएगा two I plus zero J. अब यहाँ तक पहुंचने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पहले टू यहाँ जाना पड़ेगा आई कैप में और टू जाना पड़ेगा जे कैप में, तो इसकी पोजीशन क्या आ जाएगी two I plus two J. अब हमें यहाँ जाना है तो सीधा हम चले जाएं वाई में, तो क्या आ जाएगा zero I plus two J. तो देखिए हमारी सबकी पोजीशन आ गई है। अब हम पोजीशन पुट कर लेंगे तो एम वन हमारा कितना है, एम वन है हमारा वन, आर वन कितना है हमारा जीरो, एम टू कितना है हमारा टू के जी और are to हमारा कितना है टू आई, are to कितना है हमारा टू आई, एम थ्री क्या है थ्री के जी और आर थ्री हमारा क्या है two I plus two J, कितना है two I plus two J और एम फोर क्या है फोर और आर फोर क्या है two J upon total mass, तो four three seven to nine और टेन, तो ये हो गया टेन। आप कैलकुलेट कर लेते हैं, बहुत ईजी है। तो ये क्या आ जाएगा four I plus six I plus six J plus eight J upon ten, तो ये आ जाएगा ten I plus fourteen J upon ten.
तो ये हो जाएगा I plus fourteen by ten J, तो जाएगा टू सेवन जा टू फाइव जा, तो हमारा आ जाएगा I plus seven by five J, ये आ जाएगा बच्चा हमारा आंसर। तो ऐसे ही क्वेश्चन आता है centreofmass निकालने का, ठीक है। तो आई होप ये ऐसे क्वेश्चन आपको बन जाएंगे, समझ में आ गया होगा आपको, ठीक है। तो हमारा पहला टॉपिक समाप्त हो गया। तो आपको क्या याद है कि हमारे बाकी के टॉपिक्स क्या-क्या थे, ठीक है। तो एक बार देख लेते हैं हमारे क्या टॉपिक थे। तो हमने centreofmass कवर कर लिया है, ठीक है। अब हमें क्या समझना है, inertia समझना है, ठीक है। तो now we are going to do the topic inertia, ठीक है। तो अब हमारा जो टॉपिक है वो है inertia. तो ये inertia क्या होता है, तो inertia क्या होता है, इसकी डेफिनेशन क्या है, inertia की डेफिनेशन क्या है, incapability, incapability of object to change omega by, by itself, omega by itself. अब इसका मतलब क्या है, ओमेगा क्या होता है? तो अगर हम ओमेगा की बात करें तो ओमेगा जो डिफाइन है, ओमेगा की जो डेफिनेशन होती है वो होती है d theta by d t, ठीक है। किस रेट से आपका, अ, एंगल चेंज हो रहा है, ठीक है, angular displacement, the rate of change of angular displacement is known as omega, ठीक है। तो आप खुद सोचिए कि दरवाजा है आपके सामने, या इस पेन का, इसका स्टाइलिश का एग्जाम्पल ही है। अब इसका ओमेगा क्या है, घूमने वाली स्पीड क्या है, जीरो, ये घूम ही नहीं रहा है। अब ये घूमा, अब ये क्या हुआ, घूमा, क्या अपने आप घूमा, क्या नहीं घूमा ना अपने आप, अपने आप घूमने वाला है क्या, नहीं। तो इसी कमी को, इसी इनकैपेबिलिटी कि अपने आप वो ओमेगा अपना चेंज नहीं कर सकता है, इसी कमी को हम बोलते हैं inertia. क्या बोलते हैं हम, inertia बोलते हैं। तो आई होप आपके समझ में आ गया होगा। और इसका जो फॉर्मूला है, तो फॉर्मूला अपन देख लेते हैं। इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है एम आर स्क्वायर। तो inertia जो डिफाइन होता है वो होता है एम आर स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे एम जो होता है वो होता है मास, और जो आर होता है ये होता है डिस्टेंस, ये होता है परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ये होता है perpendicular distance from axis of rotation, ठीक है। किससे, axis of rotation से कैसी डिस्टेंस, परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो समझते हैं ये क्या होता है, axis of rotation क्या होता है।
तो सबसे पहले समझते हैं कि axis of rotation क्या होता है। तो बहुत सिंपल है, जब भी कोई बॉडी रोटेट करेगी, जब भी कोई बॉडी रोटेट करेगी तो वो सर्कल में जाएगी। देखिए जैसे ये स्टाइलस है, ये रोटेट कर रहा है, ठीक है, तो इसके जो particles हैं, जैसे आप इसको इस एंड को देखिए, ये कैसा जा रहा है, सर्कल में जा रहा है। कैसे जा रहा है, सर्कल में जा रहा है। तो जब भी कोई बॉडी रोटेट करेगी तो उसके सारे particles कैसे जाएंगे, सर्कल में जाएंगे। उन सारे सर्कल का एक सेंटर होगा, तो जो लाइन उस सेंटर से पास करेगी उसको अपन बोलेंगे axis of rotation, ठीक है। So it is a imaginary line, it is a imaginary line, imaginary line which passes through centers of circles. ऐसी इमेजिनरी लाइन है जो किससे पास करती है, सर्कल के सेंटर से पास करती है। When a body rotate, when a body rotate, जब एक बॉडी क्या करती है, रोटेट करती है, जब एक बॉडी रोटेट करती है। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि इनमें जो भी particles होते हैं axis rotation में, उनकी जो, अ, वेलोसिटी होती है वो क्या होती है, जीरो होती है। जैसे मैंने इसको यहाँ से होल्ड किया है तो ये पॉइंट तो मैंने फिक्स कर लिया, बाकी पॉइंट तो मूव कर रहे हैं, लेकिन जो axis में इसका axis ऐसे जा रहा है, तो इस जो पॉइंट axis में उनकी वेलोसिटी क्या है, जीरो है, और बाकी जो particle है उनकी जो दूरी axis से वो भी चेंज नहीं होती है, ठीक है। तो इसमें कुछ पॉइंट्स हैं, सम वर्दी पॉइंट। पहला क्या है, all the particles, all the particles, all the particles in rotating body, rotating body are, uh, all the particle, uh, all the particle in rotating body have distance fix. उनकी डिस्टेंस जो होती है फिक्स होती है। All the particle in rotating body have distance fix from axis of rotation. Axis of rotation से उनकी जो डिस्टेंस होती है वो क्या होती है, फिक्स होती है। फिर all the particle, all the, all the particle in axis of rotation, जितने ही particle होते हैं axis of rotation में have zero velocity, उनके पास क्या होती है, जीरो velocity होती है। उनके पास velocity क्या होती है, जीरो velocity होती है, ठीक है। तो I hope ये आपको पॉइंट समझ में आ गए होंगे, ठीक है। अब एक एग्जांपल लेते हैं moment of inertia calculate करने का, ठीक है। तो वही स्क्वायर वाला एग्जांपल अपन लेंगे।
ठीक है, यहाँ पे वन के जी है, ठीक है, यहाँ टू के जी था, यहाँ क्या था थ्री के जी है, और यहाँ फोर के जी है, और यही axis है, इसके अबाउट पूरी बॉडी रोटेट कर रही है, और हमें क्वेश्चन में निकालना है आई, बॉडी का inertia. तो इसको नाम देते हैं ए, बी, सी और डी। तो अगर हम आई ए निकालें तो फॉर्मूला क्या होता है inertia का बच्चों, एम आर स्क्वायर, मास और उसकी दूरी axis से। इसका मास वन है लेकिन इसकी दूरी axis से क्या है, जीरो, क्योंकि ये axis में ही है, तो इसके inertia क्या हो जाएगा, वन जीरो का स्क्वायर। ऐसे अगर बी की बात करें तो बी का मास क्या है, टू, और axis से परपेंडिकुलर दूरी क्या है इसकी, टू। सब साइड मान लेते हैं टू मीटर के हैं स्क्वायर में, हर एक साइड टू मीटर के हैं, तो ये आ जाएगा टू का स्क्वायर। ऐसे आई सी निकाल लेते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे कि इसकी दूरी इस axis से परपेंडिकुलर दूरी क्या है, टू, तो ये हो जाएगा थ्री और टू का स्क्वायर, ये हो जाएगा थ्री और टू का स्क्वायर, थ्री और टू का स्क्वायर। ऐसे I D निकालेंगे तो इसका क्या आएगा बच्चों, जीरो। क्यों आएगा I D का जीरो, क्योंकि ये particle axis में ही है। तो जो टोटल inertia हो जाएगा वो क्या आ जाएगा, इसका हो जाएगा एट और इसका हो जाएगा ट्वेल्व, तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी, और इसकी यूनिट होती है केजी मीटर स्क्वायर। तो I hope आपको inertia भी समझ में आ गया है, ठीक है। ये हमारा था सेकेंड टॉपिक। अब थर्ड टॉपिक की ओर अपन चलते हैं, ठीक है। तो थर्ड टॉपिक I hope आपको याद होगा। तो थर्ड टॉपिक हमारा है torque. थर्ड टॉपिक हमारा क्या है, torque. तो torque क्या होता है, जैसे आपका फोर्स होता है, हमने आपको फोर्स समझाया था, फोर्स क्या होता है, it's a cause for acceleration. Acceleration का जो कारण होता है वो क्या होता है, फोर्स। एक्सेलरेशन क्या होता है, इफेक्ट। इफेक्ट क्या होता है, जो हमें दिखाई देता है। ऐसे ही होता है एंगुलर एक्सेलरेशन। जैसे इसका ओमेगा चेंज हो रहा है, इसका ओमेगा क्या हो रहा है, पेन का चेंज हो रहा है, तो ओमेगा चेंज हो रहा है मतलब एंगुलर एक्सेलरेशन आ रहा है। एंगुलर एक्सेलरेशन मतलब क्या होता है, ओमेगा का चेंज होना। तो एंगुलर एक्सेलरेशन अपने आप नहीं आता। देखो तुमने फोर्स लगाया ना, इस यहाँ से तुम फोर्स लगा रहे हो, फोर्स को क्या मिल रहा है, axis से दूरी मिल रही है। जब फोर्स को एक दूरी मिल जाती है, डिस्टेंस मिल जाती है axis से, तो वो torque बन जाता है। क्या बन जाता है, torque. तो बिना torque के आप एक्सेलरेशन नहीं ला पाओगे, एंगुलर एक्सेलरेशन, और बिना एंगुलर एक्सेलरेशन के ओमेगा चेंज होने वाला नहीं है। तो torque क्या है, it is a cause, it is a cause of effect, effect angular acceleration. किसका कॉज है, एंगुलर एक्सेलरेशन का कॉज है। जो एंगुलर एक्सेलरेशन हमें इफेक्ट दिखता है उसका कॉज क्या होता है, torque. एंगुलर एक्सेलरेशन कैसे डिफाइन किया गया है, ये डिफाइन किया गया है d omega by d t, ठीक है। कैसे डिफाइन किया है, चेंज इन एंगुलर स्पीड, ये होता है एंगुलर एक्सेलरेशन। और torque हमारे कैसे डिफाइन किया गया है, ये हमारे डिफाइन किया गया है आर क्रॉस एफ। कैसे डिफाइन किया गया है, आर क्रॉस एफ। अब यहाँ आर एफ क्या है, ठीक है, देखते हैं इसकी जो यूनिट है, इसकी अपन यूनिट देख लेते हैं। इसकी यूनिट होती है न्यूटन मीटर, ठीक है।
तो अपन देखते हैं कि कैसे torque है। मान लेते हैं कोई भी बॉडी है, जैसे एक स्टाइलिश एक बॉडी है, इस, इसमें आप किसी पॉइंट में भी फोर्स लगा सकते हो। तो पहला पॉइंट आता है इसमें point of application of force. ये मान लेते हैं पी पॉइंट है, इसको बोलेंगे अपन point of application of force. किस बॉडी के किस पॉइंट पे आप फोर्स लगा रहे हो, इस पॉइंट पे हमने फोर्स लगाया। अब इस लाइन को हम एक्सटेंड कर देते हैं। फिर एक और होता है पॉइंट जिसको बोलते हैं रेफरेंस पॉइंट। क्या बोलते हैं? Reference point. देखिए torque में दो चीजें होती हैं। torque ए अपने आप में एक अधूरा शब्द है, ठीक है। torque क्या होता है, पूरा शब्द क्या होता है? torque बाय आ फोर्स। क्या होता है? Torque by a force about a point, ठीक है। क्या होता है पूरा? Torque by a force about a point, ठीक है। तो इस पॉइंट के अबाउट इस फोर्स का हम torque निकाल हैं। तो क्या रूल होता है? एफ को आप ओ से जोड़ दो, ये आर होता है, और आप ये परपेंडिकुलर खींचो तो ये होता है आपका आर परपेंडिकुलर होता है। तो torque हमारा जो डिफाइन है वो होता है एफ आर परपेंडिकुलर। क्या डिफाइन है? एफ आर परपेंडिकुलर, ठीक है। क्या डिफाइन है? F R perpendicular. अब क्योंकि ये वेक्टर है तो इसकी डायरेक्शन होती है, तो आप इसको टेंजेंट मानोगे और सर्कल ड्रॉ करोगे। देखिए इससे दो सर्कल हो सकते हैं, आप वो सर्कल लोगे जिसके अंदर रेफरेंस पॉइंट है, तो इस सर्कल का रेफरेंस पॉइंट है और इस सर्कल की डायरेक्शन क्या आ रही है? क्लॉकवाइज। तो इसकी डायरेक्शन क्या आ जाएगी आपकी? क्लॉकवाइज। क्या आ जाएगी? क्लॉकवाइज। तो चलिए एक एग्जांपल से इसको भी अपन देखते हैं और फिर अपन लास्ट अपने लास्ट टॉपिक पे बढ़ जाएंगे। तो यहाँ देखिए एक रॉड है और उसको अपन सपोर्ट किए हैं, ठीक है। एक रॉड को हम सपोर्ट किए हैं, मान लेते हैं रॉड का वजन 50 किलो है, जो रॉड का वेट है, ठीक है, वो मान लेते हैं 50 केजी है, ठीक है। तो हमें, अ, इसको हमें एनालाइज करना है, ठीक है। तो इस कंडीशन देखते हैं क्या हो रहा है। तो सबसे पहले देखते हैं क्या रॉड नीचे जा रही है क्या, इसमें एक फोर्स लग रहा है अर्थ का, कितने का लग रहा है? एमजी का, ठीक है। और ये सपोर्ट्स हैं, तो ये सपोर्ट्स क्या लगा रहा है? नॉर्मल फोर्स, एन वन लगा रहा है और क्या लगा रहा है? एन टू लगा रहा है। तो अर्थ जो है इसको नीचे खींचना चाहती है, लेकिन ये नीचे क्यों नहीं जा रहा है? क्योंकि N one N two force इसको बैलेंस कर रहे हैं। तो पहली क्वेश्चन क्या आएगी हमारी? एन वन और एन टू फोर्स अपनी वैल्यू किसके बराबर कर रहे हैं? एम जी के बराबर कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि ये रॉड नीचे नहीं जा रही। क्या ये रॉड घूम रही है क्या? नहीं घूम रही तो torque भी बैलेंस हो रहे हैं। तो देखते हैं torque, torque के लिए हमें फोर्स चाहिए, तो क्या हमारे पास फोर्सेस हैं? हाँ है, एन वन है, एम जी और एन टू है। अब हमें चाहिए पॉइंट, तो आप कोई भी पॉइंट ले लीजिए, अगर बॉडी इक्विलिब्रियम में रेस्ट में है, ठीक है, तो कोई भी सकते हैं। मान लीजिए ये पॉइंट हमने ओ ले लिया, रेफरेंस पॉइंट ले लिया, तो बताइए एन वन का torque कितना आएगा?
जीरो आएगा ना, क्योंकि वो तो रेफरेंस से पास कर रहा है, कोई दूरी ही नहीं है। अब एम जी का torque हम देखते हैं तो क्या आएगा बताइए, तो फोर्स और उसकी दूरी परपेंडिकुलर दूरी, तो मान लेते हैं रॉड की लेंथ दो मीटर है, तो ये क्या हो जाएगा एक मीटर, और ये भी क्या हो जाएगा एक, तो इसकी दूरी क्या हो जाएगी फोर्स की रेफरेंस से परपेंडिकुलर दूरी वन, तो क्या आ जाएगा इसका force M G into one, और मास कितने का था पचास, तो पचास इंटू दस, तो कितना आ जाएगा पाँच सौ न्यूटन मीटर। अब ये कैसे घुमाएगा, याद करिए हमने डायरेक्शन सिखाया था आपको, कैसे सिखाया था डायरेक्शन, कि आप फोर्स की डायरेक्शन को टेंजेंट मानेंगे और सर्कल बनाएंगे, वो सर्कल लेंगे जिसमें रेफरेंस पॉइंट आता है। तो वही अपन देखते हैं कैसे। तो हमने इसको टेंजेंट माना और हमें ऐसा सर्कल लेना है जो रेफरेंस पॉइंट को कंटेन करे, तो रेफरेंस पॉइंट हमारा ये, तो हम ये सर्कल लेंगे, तो ये कैसा जा रहा है एंटी क्लॉकवाइज, तो हम इसको क्या ले लेंगे एंटी क्लॉकवाइज, तो ये हमारा हो जाएगा एंटी क्लॉकवाइज। अब हम torque देखते हैं, एन टू का torque देख लेते हैं, तो क्या आएगा ये फोर्स एन टू और इसकी दूरी रेफरेंस है, तो इसकी दूरी रेफरेंस कितनी परपेंडिकुलर टू है। अब ये कैसे घुमा रहा है, इसको टेंजेंट मानेंगे तो सर्किल ऐसा आ रहा है क्लॉकवाइज, तो ये क्या हो जाएगा क्लॉकवाइज। अब क्या रॉड आपकी घूम रही है क्या, पलट रही है क्या, नहीं, तो जितना क्लॉकवाइज torque होगा उतना एंटी क्लॉकवाइज torque होगा, तो दोनों torque बराबर हो जाएंगे। तो tau M G equal to tau N two हो जाएगा, तो ये हो जाएगा पाँच सौ इक्वल टू हो जाएगा एन टू इंटू टू, तो आपकी एन टू की वैल्यू क्या आ जाएगी ढाई सौ, और यही ढाई सौ आप यहाँ रख देंगे तो आपकी एन वन की वैल्यू भी क्या आ जाएगी टू फिफ्टी न्यूटन। तो जो सपोर्ट्स हैं उनमें पूरा लोड बट रहा है, जो पाँच सौ का लोड था वो सपोर्ट्स में चला गया। ऐसा ही होता है, जितना ज़्यादा आप सपोर्ट लगाओगे उतना ज़्यादा क्या होता है लोड बढ़ जाता है। अब अपन लास्ट टॉपिक मूव करते हैं और फिर चैप्टर एंड है। तो हमारा जो लास्ट टॉपिक है वो है angular momentum. क्या है angular momentum, ठीक है। angular momentum torque जैसे ही डिफाइन है, जैसे वहां फोर्स होता है तो यहाँ पे क्या होता है मोमेंटम होता है। मोमेंटम क्या होता है मास इनटू वेलोसिटी, ठीक है। फिर से हम लाइन को एक्सटेंड करेंगे, उसमें भी हमें पॉइंट चाहिए था, इसमें भी हमें पॉइंट चाहिए रहता है। अब याद करिए इस पॉइंट को इससे ज्वाइन करते हैं, इसको क्या होते हैं करेक्ट are बोलते हैं। और ये दूरी क्या होती है, देखिए ये होती है आर परपेंडिकुलर। तो वहां torque कैसे डिफाइन था एफ आर परपेंडिकुलर, तो यहाँ angular momentum एल से डिफाइन होता है और ये होता है एम वी आर परपेंडिकुलर, ये इसको डिफाइन करता है। अगर वेक्टर में जाएं तो हमारा एल जो हो जाएगा, जैसे वहां आर क्रॉस एफ था तो यहाँ हो जाएगा आर क्रॉस पी, जहां पी हमारा जो होता है वो क्या होता है मास इनटू वेलोसिटी। पी क्या होता है मास इनटू वेलोसिटी होता है, ठीक है। इसकी डायरेक्शन वैसे लेंगे, इसको टेंजेंट मानेंगे, वो सर्कल लेंगे जहां पे रेफरेंस आता हूं, तो हमने ये ले लिया है, तो ये क्या आ जाएगा डायरेक्शन क्या आ जाएगी क्लॉक वाइज, क्या आ जाएगी इसकी डायरेक्शन क्लॉक वाइज। अब एक अंतिम एग्जांपल लेके चैप्टर को फिनिश करते हैं और इस आज के लेक्चर को भी। तो एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल क्या है, prove that L do not change when a body, when a body move in a straight line, when a body move in a straight line. हमें प्रूव करना है कि मान लो कि बॉडी है वो straight line में मूव कर रही है, हमारी बॉडी straight line में मूव कर रही है, तो हमें प्रूव करना है इसका angular momentum किसी पॉइंट के अबाउट चेंज नहीं होगा। तो हमने एक ये पॉइंट ले लिया, ठीक है, ये हमने पॉइंट ले लिया, ये हो गया आर वन पॉइंट और ये हो गया हमारा ए, और यहाँ से हमने ले लिया ये आर टू पॉइंट और ये हमारा पॉइंट हो गया बी, ठीक है, और ये हो गया हमारा आर परपेंडिकुलर। तो बताइए एल ए, एल ए क्या होगा, angular momentum क्या होता है, एम वी आर परपेंडिकुलर, तो मास इंटू वेलोसिटी। क्या हमें आर वन से मतलब है? हमें आर वन से कोई मतलब नहीं, हमें किससे मतलब है, आर परपेंडिकुलर से मतलब है, तो आर परपेंडिकुलर। और इसका डायरेक्शन क्या आएगा, देखिए कैसा जाएगा, रेफरेंस यहाँ पे है हमारा, तो ये क्या जा रहा है, क्लॉकवाइज, क्या जा रहा है, क्लॉकवाइज। अब एल बी निकालेंगे तो ये भी देखिए मास है, वेलोसिटी है, तो हो जाएगा mass into velocity R perpendicular. इसकी डायरेक्शन क्या जाएगी, क्लॉकवाइज जाएगी, क्या जाएगी, क्लॉकवाइज। क्या हमें are to से मतलब है? नहीं मतलब है, हमें तो आर परपेंडिकुलर से मतलब होता है, तो आर परपेंडिकुलर तो यही रहेगा, आर वन are to भले अलग अलग हों, बढ़ते जाएंगे, लेकिन आर वन सेम रहेगा, मास भी सेम है, वेलोसिटी भी सेम है और डायरेक्शन भी सेम है। तो क्या हो गया, एल ए, क्या हो गया हमारा एल ए, क्या हो गया, एल ए इक्वल टू हो गया हमारा एल बी। तो I hope आपको आज का लेक्चर समझ में आया होगा। तो देख लेते हैं एक बार हमने कितने बातों में चर्चा की है एक बार। तो यहाँ देखिए टॉपिक था system of particle and rotation motion. हम आज एक particle की बात नहीं कर रहे हैं, बहुत सारे particle की बात कर रहे हैं। जब एक rotational motion होता है, एक स्टाइलिश एग्जांपल ये बहुत सारे particles होते हैं, ये कैसे बिहेव करेंगे वो हम बात कर रहे हैं। तो इसमें सबसे पहले कौन सा होता है, centreofmass का। तो हमने आपको डिफाइन किया था centreofmass एक मैथमेटिकल टर्म है, एक इमेजिनरी पॉइंट है, ठीक है, इमेजिनरी पॉइंट है। और कैसे डिफाइन किया है कि sum of moment of mass about this point is zero. एक ऐसा खास पॉइंट है जिसके अबाउट हम मोमेंट का सम निकालेंगे, मास मोमेंट का सम निकालेंगे, वो हमेशा क्या आएगा, जीरो आएगा। फिर हमने, अ, डेफ, अ, ये हमारी डेफिनेशन हो गई, ठीक है। फिर हमने देखा पोजीशन centreofmass की उसकी पोजीशन क्या है, उस centreofmass की पोजीशन क्या है। तो हमने वर्कआउट किया और हमारा क्या आया, R equal to M one R one plus M two R two upon M one plus M two. फिर हमने देखा एक एग्जाम्पल देखा, हम ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, हमें इनमें पकड़ होनी चाहिए अच्छी। तो हमने स्क्वायर लिया, उसमें चार मास रखे और centreofmass की पोजीशन बतानी थी, तो हमने वर्कआउट किया और हमारे centreofmass की क्या आ गई, पोजीशन आ गई। फिर हमने क्या देखा, inertia देखा, क्या देखा? Incapability of object to change omega by itself, कोई भी चीज अपने आप से अपना ओमेगा चेंज नहीं कर पाता, इसी कमी को क्या बोलते हैं? moment of inertia. एक्चुअली ये होता है moment of inertia, ना कि inertia, moment of inertia. Moment मतलब होता है टर्न, मोमेंट मतलब होता है टर्न। तो इसका डेफिनेशन होता है एम आर स्क्वायर। फिर हमने इसका भी एक एग्जाम्पल लिया था, ठीक है। पहले axis ऑफ rotation देखा क्या होता है, जब भी कोई बॉडी रोटेट करेगी तो सारे पार्टिकल सर्किल में जाएंगे, हर एक सर्किल का सेंटर होगा, जो इमेजिनरी लाइन पास करेगी उसको axis ऑफ rotation बोलेंगे। Particle distance axis of rotation change नहीं होती है, और जो जो particle axis ऑफ rotation में होते हैं उनकी वेलोसिटी क्या होती है? करेक्ट, जीरो होती है, ठीक है, ये पॉइंट हमारा। और फिर हमने एग्जाम्पल लिया स्क्वायर का ही, और उसकी inertia हमने निकाली जो 20 आया, ठीक है। और फिर हमने torque देखा, torque क्या होता है? एंगुलर एक्सेलरेशन का कारण होता है, ओमेगा अपने आप चेंज नहीं होता, जब अल्फा आता है तो जब, अ, ओमेगा चेंज होता है, और अल्फा कौन पता करता है? torque, जब फोर्स को एक डिस्टेंस मिल जाती है, ठीक है। और फिर हमने देखा कि कैसे डिफाइन किया गया है। torque एक गलत टर्म है, torque बाय अ फोर्स होता है, हमें फोर्स चाहिए, लेकिन केवल फोर्स से काम नहीं बनता, हमें एक पॉइंट भी चाहिए। तो torque by a force about a point सही है, और कैसे निकालते हैं मैंने आपको समझाया, और डायरेक्शन, ठीक है। और फिर एक एग्जाम्पल लिया, एक रॉड का लिया, और देखा कि जो भी लोड होता है वो अपने सपोर्ट में कैसे चला जाता है। और फिर लास्ट में हमने लिया angular momentum लिया, वैसे ही डिफाइन होता है जैसे वहाँ फोर्स होता है और यहाँ क्या हो जाता है, मोमेंटम हो जाता है। तो थैंक यू सो मच आज के लिए, फिर मिलते हैं।